Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो CPET के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए एक लेटेस्ट अपडेट है जो कि है क्लैरिफिकेशन ऑन क्वेश्चन पैटर्न। हालांकि क्वेश्चन पैटर्न कोई कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जस्ट एक क्लैरिफिकेशन है क्वेश्चन पैटर्न के ऊपर। तो देखते हैं क्या है। तो मैं इसको थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। तो ये रहा, देखिए कॉन्टेक्चुअल इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा और जूम आउट कर लेता हूँ। ये रहा, देखिए यहाँ पे लिखा है the entrance examination will consist of multiple choice type. आप चाहो तो खुद से भी पढ़ सकते हैं। एमसीक्यू टाइप आप लोगों को मालूम है, वन मार्क रहेगा करेक्ट आंसर के लिए, जीरो फॉर नेगेटिव या फिर रॉन्ग आंसर के लिए। तो नो नेगेटिव मार्किंग। इसके ऊपर भी मैंने एक डेडिकेटेड बनाया था कि किस तरह से आप लोग how to improve your score, score को कैसे बूस्ट कर सकते हैं, सिक्सटी प्लस कैसे कर सकते हैं, उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया था। वो वीडियो को चेक नहीं किया था, प्ले लिस्ट में जाकर भी चेक कर सकते हैं। देखिए, the answer will have to be mark on OMR sheet. तो आप लोगों का ओएमआर में इस तरह से जो डार्कन करते हैं तो उस तरह से डार्कन करना होगा as per the instruction given in the sheet. Sheet में जो आप लोगों को इंस्ट्रक्शन दिया होगा उसी हिसाब से आप लोगों को फॉलो करना है। इस paper will be of 90 minutes, यानी डेढ़ घंटे का एग्जाम होगा विथ 70 MCQ question. 70 question रहेंगे, डेढ़ घंटे का एग्जाम होगा। यहाँ से थोड़ा सा पॉइंट आप लोगों को याद रखना, ये थोड़ा सा important point. The question will consist of 40 question for honours और कोर पेपर। सो कोर या फिर ऑनर्स पेपर में से 40 क्वेश्चन आएंगे and 30 question from the same subject generic elective paper as per the old syllabus, old CBCS UG syllabus. तो आप लोगों का आप लोगों का जो सिलेबस है ओल्ड सीबीसीएस सिलेबस यूजी के 2016 एंड 19 का, उसी के सिलेबस से आएगा। लेकिन ध्यान दे दीजिएगा, फॉर एग्जांपल आप लोगों का बॉटनी है तो आप लोगों का बॉटनी के कोर में से हाँ फोर्टी क्वेश्चन आएंगे और आप लोगों का उसी के बॉटनी के जी पेपर के थर्टी क्वेश्चन आएंगे, टोटल सेवेंटी। ठीक है, टोटल सेवेंटी क्वेश्चन, फोर्टी क्वेश्चन आप लोगों का कोर में से और थर्टी क्वेश्चन आप लोगों का जी। और सिलेबस कौन सा यूज करेंगे, टू थाउजेंड सिक्सटीन टू नाइनटीन वाला। और हर, हर, हर एक यूनिवर्सिटी का तो ऑलमोस्ट सिलेबस सेम ही है। ठीक है, तो आप लोगों का जिस भी यूनिवर्सिटी है उसी यूनिवर्सिटी का फॉलो कर सकते हैं, चाहे संबलपुर हो, उत्कल हो, रेवेंस हो, सभी का जब से सीबीसीएस लागू है सिलेबस सभी का लगभग सेम है। हाँ, हालांकि उसको अरेंज अलग से किया गया हो, लेकिन टॉपिक सभी के सभी सेम है। तो आप लोगों का ये था अपडेट। और बाकी आप लोग यहाँ पे देखिए, it may be noted to the noted that the UG syllabi in 2016-19 in core and elective in individual subject in all state university are nearly similar, जो मैंने अभी कहा वह लगभग तो सेम ही है। And the nature of question will be foundation, foundational question type आएगा। For example in subject like physics, physics अगर एग्जांपल के तौर पे ले 40 question will be from the 14 core paper and 30 question will be from the course of course content of physics as elective subject. तो ये आपको इस हिसाब से क्वेश्चन वगैरह देखने को मिलेगा। 40 कोर्स से, फिजिक्स का अगर बात करें 14 कोर पेपर से आएगा और 30 आप लोगों का जी पेपर से आएगा। उसके बाद देखिए in multi disciplinary subject with corresponding subject at the UG, तो मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट में फॉर एग्जांपल यहाँ पे एम ए इन एंथ्रोपोलॉजी जिसको करना है, मल्टी डिसिप्लिनरी का बात किया जा रहा है, ठीक है, कोर का नहीं बात कर रहा, ऑनर्स का नहीं बात किया जा रहा। वो किस तरह का क्वेश्चन देखेंगे, a few question related to the interface between anthropology and history, sociology, psychology may be given। तो इनको मिक्स क्वेश्चन मिलेगा किसके लिए, मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको पॉज करके पढ़ लेना, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, ये रहा, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को ये पूरा आप लोग अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना क्या है किस तरह से, और नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूँगा आप लोगों का जो भी अपडेट रहेगा।